नमस्कार जी मेरा नामे मीनू बवताने जा रही हूँ अपनी बर्थडे टेट से जानिये कहां और कितना पैसा कमा सकते हैं आप जीवन में सफलता या सफलता हमेशा बनी रहती है जिसको व्यक्ति समालता रहता है लेकिन बैपारिक सफलता ना मिले तो जीवन जीने पर ही सवारिया निशान लग जाता है प्रते कंग का अपना बैपारिक नजरिया एमलाब पाने का तरीका होता है जन्मान एक से चार तक जिन लोगों का जन्म किसी भी महा की एक चार तस तेरा उननिस पाइस अठाइस अथवा इकतिस तारीकों उगा हो उन लोगों को सदैब सूर के समान प्रवावशील बैपार करना चाहिए ऐसे लोगों को गरेलू आफशकताओं के समान का बैपार करना चाहिए विशेश तोर पर खार पदा ते मिठाई का वैपार इंगे लिए लागतायक होता है साथी इने अपनी कारिस्थल या दुकान में उप्तर अथवा पच्चिम की तरफ मूँ करके बैठना चाहिए वा दुकान की तिवारो वा फनीचर पर सफे तथा ब्राउन कलर का इस्तमाल करना इनके लिए उप्यक्त होता है इने सूरे भगवान की पूजा करनी चाहिए साथी अपने पुरूजों की ब्लैक एंड वाइट फोटो लगाने चाहिए जन्मान तीन से पाँच जिन लोग का जन्म किसी भी महने की तीन पाँच पारा चौदा इकिस तेज या तीस तारीक को हुआ हो उन्हें गुरू तो था बुद के ब्रते निजित वाली चीजों जैसे शिक्षा होल्ट सेल का पैपार करना शुब रहता है इन्हें शिक्षन संसाओं से जुड़ी समगरी एवंतवयों का कारोबाल में विशेश सफलता मिलती है इन्हें अपने कारिस्थल पर भगवान विश्रू लच्मी तथा गडेश जी का चित्र लगा कर उनकी पूजा अर्चना करने चाहिए साथ ही कारिस्थल की दिवारों वफरीचर में गुलाबी हरा सफेद के सरिया वबलू रंका उप्योग करना इनके लिए शुब रहता है जन्मांग तीन पाँच वाले लोगों को अपनी कुर्सी पर हरा तौलिया रखना चाहिए इत्ता पूर्व या उत्ता दिशा की होत मूँ करके बैठना चाहिए जन्मांग दो से साथ जिन लोगों का जन्म किसी भी महने की दो, साथ, ग्यारा, सोला, बीज, पच्चिस तारिक को हुआ हो उन लोगों को टेक्निकल करोबार अथा, मोबाइल, कंप्यूटर, ब्याव, ग्रॉफिक्स, तेशी करोबार में दुख्द उत्पादन का कार लाद तयक रहेगा इन लोगों को अकेले करोबार नहीं करना चाहिए अनथा घाटा लगने का चांस रहता है सदैब दुकान का नाम, इस्त्री प्रधान या किसी इस्त्री के नाम पर रखे साथी बैपारे के स्थान पर मालचमी का खड़ी अवस्था में चित्र लगाए इत्र ता इत्र लगाए भगवान शिव की पुजा से उन्हें बैपार में लाब होता इसलिए सोंबार को शिव मंदिर में दूर्ट तता शेहत चड़ाना चाहिए इन्हें आफिस की तिवारों पर सफेद गुलाबी क्रीम हरा एम स्लेटी रंका उप्योग करना चाहिए जन्माग 6-8 जिन लोगों का जन्म किसी भी महने की 6-8, 15, 17, 24, 27, 26 तारिक को हुआ हो उन्हें सौंदर परसादन एस्त्रियों के काम आने वाली वस्तों का पैपार करना चाहिए इसके अलावा वो इंटेरियर डोके रेटिंग या किसी भी तरह की साथ सजावट खुबसूरती, मेकप, पादी से जुड़ा काम करें तो भी शुब रहेगा उन्हें स्यम के शरीर पर भी फरप्यूम लगाना चाहिए उन्हें अपने कारिस्तल पर घहरे रंग का उप्योग करना चाहिए साथी कारिस्तल पर पच्चिम अमुत्तर की और मूह करके बैठना चाहिए देवी की पूजा अर्चना करना तथा शुक्रुवार का ब्रत उनके लिए विशेश रूर से लावदाई है उन्हें अपनी दुकान में श्रियंत्र या लश्मी गुबेरियंत्र रखना चाहिए जन्मांग आठ वाले लोगों को नुहे या तेल का कारोबार विशेश फल्दाई होता है जन्मांग नौ नौ मुल्यांक मंगल परधाने अतजिन लोगों का जन्म किसी भी महा की नौ, अठारा या शत्ताईस तारिप को हुआ है उन्हें जमील से जुड़ा विशेश लागतायक रहेगा कुछ लोगों को धार्मिक सामगरी का कारोबार भी लागतायक रहता है उन्हें अपने कारिस्तल पर पूर या उत्तर की तरफ मूँ करके बैठना चाहिए उन्हें अपने कारिस्तल पर सफेद, लाल, हरा, क्रीम और आस्मानी रंग का प्योग करना चाहिए इन्हें वैपार अकेले ही करना चाहिए धन्यवाद मेजे चनल को सब्सक्राइब जरू करें